Hey guys, Vinay this side, कैसे हैं आप लोग? तो आज बात करते हैं हम जेजे और SPA के बारे में, ठीक है। तो Essay kaise लिखना है, मेन वीडियो उसके ऊपर रहेगी। तो मैं ज़रा बात कर लेता हूँ कि पहले तो आपको Essay राइटिंग कैसे करनी है। तो देखो एक बार देखो, Essay के लिए क्या है, कुछ मैंने आपके लिए पॉइंट्स भी लिखे हैं अच्छे से कि जब हम लोग किसी को Essay लिखवाते थे या खुद भी लिखते थे तो हम कैसे यूज़ करते थे। तो मैं आपको बताऊँ, देखो आपको ना हमेशा एक चीज़ ध्यान रखनी है, आप Essay को तीन पार्ट में लिखो, जो मैं आपको बोलता हूँ तीन पैराग्राफ में लिखो। पहले आप दो हमेशा इंट्रोडक्शन, इंट्रोडक्शन आप रखो 50 से 60 वर्ड का। और इंट्रोडक्शन एक देखो क्या होता है, जब भी आप कोई Essay पढ़ो, जैसे मैं Essay लिखता हूँ, कई बच्चों ने बोला सर आपका Essay बहुत अच्छा था ये वो, जो पहला आपका मेन पैराग्राफ है ना इंट्रोडक्शन, वो ही एक व्यूअर का, वो ही कोई विजिटर, मतलब जो देख रहा है आपका Essay पढ़ रहा है बेसिकली रीडर जो है, ठीक है, उसका वो सारा का सारा क्या है वो उसे अट्रैक्ट कर लेता है। समझ रहे हो बात को? मतलब पहला वो कहते हैं ना फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन, देखो Essay में तो यही है। अगर आपने पहले ही अजीब सा लिखा हुआ है कि it is this it is for those, आपने गलतियाँ कर रखी है, तो नीचे वाला तो समझ लो कि वो इंप्रेशन फेल ही है आपका, नीचे जाएगा तो जाता है तो उसका मूड ख़राब होगा, समझ रहे हो ना, जो ऐसे चेक कर रहा है। तो मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, देखो पहला पॉइंट कि आपको तीन Essay मिल रहे हैं, दो Essay मिल रहे हैं, आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है। क्या आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि सबसे पहले आपको Essay को चूज़ अच्छे से करना है। समझ लो मेरे आगे तीन Essay आते हैं, ग्लोबलाइजेशन, टेररिज्म आता है, साइबर क्राइम आता है, और मैंने देखा कि यार, या फिर ऐसे आता है ग्लोबलाइजेशन, डीमोनेटाइजेशन और साइबर क्राइम, और मैं बोलूँ यार मैंने तो साइबर क्राइम पढ़ रखा है और मैं क्या इस पर लिख सकता हूँ, या फिर मैं डीमोनेटाइजेशन पर अच्छा लिख सकता हूँ। ऐसे करके आपको चूज़ करना है, ठीक है। और जैसे ही आप पहले चूज़ करोगे तो पहला पॉइंट क्या हुआ हमारा, attentive cautious selection of topic. सबसे पहले आपको टॉपिक सही करना है, और मैं हमेशा आपको अपनी वीडियो में भी समझाता हूँ। देखो सिंपल वीडियो रहेगी, मैं आपको समझा रहा हूँ, कुछ समझ लो ये कैसे लिखना है। जैसी समझ लो हमने टेररिज्म देखा, टेररिज्म देखते जो भी आपके दिमाग में आया ना, वो रफ पेपर में आप चार पॉइंट बना लो कि ऐसे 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 भाई मैं यही लिखूंगा, वहाँ पे ये अटैक हुआ, 9/11 का डालूंगा, ताज अटैक डाल सकता हूँ, नक्सल के बारे में डाल सकता हूँ, ऐसे छोटे मोटे पॉइंट्स लिख लो, ठीक है। या फिर आया साइबर क्राइम के बारे में, तो आप साइबर क्राइम के छोटे मोटे पॉइंट लिख लो, ठीक है। टूरिज़्म के ऊपर आया तो टूरिज़्म आजकल बहुत चल रहा है, लोग समर में जाते हैं, कई लोग विंटर में बहुत ज़्यादा जाते हैं, कौन कौन सी जगह में समर लोग जाते हैं वो पॉइंट लिखो, कौन, मतलब ये आपको तुरंत सोचना है, ठीक है। Draft the main points रफली, सेकेंड पॉइंट क्या हुआ, ड्राफ्ट द मेन पॉइंट्स रफली। ये दो मेन पॉइंट ध्यान रखना। तो Essay लिखना तो बात की बात है, पहले आपको Essay को चूज़ करना जिसमें आप श्योर हो। ये नहीं कि पढ़ के गए साइबर क्राइम आ गया डिमोनेटाइजेशन तो आप बोल रहे हो तेरा भाई तो इसमें भी लिख लेगा, तो तेरा भाई नहीं लिख पाएगा, ठीक है, ये बात ध्यान रखना मेरी। अब आ जाओ मेन चीज़ में जो मैं आपको बताऊं, जब आप Essay लिखो तो राइट द इंट्रोडक्शन. देखो ये स्क्रीन दिख रही होगी, मैंने ऐसा लगा रखा है, तो आप देखो राइट द इंट्रोडक्शन इन 50 वर्ड्स, 50 वर्ड में इंट्रोडक्शन लिखो। इंट्रोडक्शन ही वो पार्ट, वो पार्ट होता है जो जो रीडर है उसको इंटाइस कर लेता है, उसे अट्रैक्ट कर लेता है आपकी तरफ, कहते हैं ना मेस्मराइज कर दिया। आपने क्या करा इंट्रोडक्शन में ऐसे लिखा बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट, ठीक है, ये इंट्रोडक्शन। दूसरा, फिर जब आप मेन बॉडी लिखने में आओगे, मतलब सेकंड पैराग्राफ लिखोगे, उसमें आपको मेन बॉडी लिखनी है। बॉडी पार्ट मतलब उसमें आप फैक्ट्स डालो, ये सी डालो। तो पहला और दूसरा, तो ज़रा जो मैंने आपको पहला पॉइंट बताया, पहला पॉइंट क्या था कि पहले ऐसे को आप सही से चूज़ करो। दूसरा पॉइंट तुरंत नोट्स बना लो। तीसरा पॉइंट क्या था कि जो ऐसे लिखने की बारी है, मतलब पहले अब जो पॉइंट आ रहा है मेनली ऐसे लिखने में, वो क्या पॉइंट है हमारा कि भैया ऐसे का जो इंट्रोडक्शन है वो पचास पार्ट मतलब पचास वर्ड्स में होना चाहिए। और क्या होना चाहिए, देखो इंट्रोडक्शन मैंने आपके लिए बनाया भी, पढ़ लो इसको। Introduction begin, begin with an impressive introduction, एक इम्प्रेसिव होना चाहिए, describing the main points towards the given topic. Main main point होना चाहिए, मुद्दे की बात होना चाहिए। ये नहीं कि आप लिखे जा रहे हो it is known as this, it is also called this, वो इरिटेट कर रहा है उसे, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखना। Introduction is the very first step we should wish wish should entice to reader from the beginning itself, ठीक है। जैसे इंट्रोडक्शन पढ़ा, अब आपने कोई टॉपिक आया भाई, कोई टॉपिक आ गया सर्जिकल स्ट्राइक, आप एकदम हो गए ये तो पढ़ा ही नहीं हमने, ठीक है। सर्जिकल स्ट्राइक भी हम लोगों ने कवर करा रखा है, ठीक है ना, अपने उसमें कवर करा रखा है, मॉक में भी डाल दिया मैंने सर्जिकल स्ट्राइक की पीडीएफ, आप देख सकते हो मॉक वाले में जाकर।
एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है आप लोगों के लिए कि कई कोई भी अगर हमारे मॉक लेना चाहे तो हमारे मॉक ले सकता है। वन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में आपको सेवन मॉक्स मिलेंगे विद सॉल्यूशन। जैसे आपका पेपर आने के चांसेस है वैसे ही पूरा डिस्क्रिप्टिव रहेगा, पीडीएफ फॉर्म में रहेंगे। आप हमारी ऐप में जाके ले सकते हैं Vinay Kaksha, और पूरे सॉल्व्ड मॉक रहेंगे, विद सॉल्यूशन रहेंगे सेवन मॉक्स।
सर्जिकल स्ट्राइक आया, अब आप ये नहीं कि कुछ और ही लिख रहे हो कि भारत ने अटैक करा, पाकिस्तान ने अटैक करा, नहीं। सर्जिकल स्ट्राइक से आपको संबंधित इंट्रोडक्शन में मेन मेन पॉइंट लिखना है, जो बंदा पढ़ते हुए बोले हाँ मुद्दे की बात करिए, टाइम मेरा भी वेस्ट नहीं करा, खुद का भी नहीं करा। आते हैं बॉडी पार्ट में। बॉडी पार्ट मतलब सेकंड पैराग्राफ, पहला पैराग्राफ हो गया इंट्रोडक्शन, दूसरा सेकंड पैराग्राफ में क्या करना है, देखो this part should contain the main points which needs to substantiate the main theme, ठीक है। जो थीम है आपकी बेसिकली अगर साइबर क्राइम के ऊपर आया और वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर आया तो आप उसी से रिलेटेड लिखो, उसी को आप दिखाओ क्या उसके थोड़े बहुत फॉर है, फिर उसके थोड़े नेगेटिव पॉइंट दो, मतलब उसी को ही जस्टिफाई करो, ठीक है। Begin with describing some main points, आपको मेन पॉइंट डिस्क्राइब करने along with their sub topic. हमेशा मेन पॉइंट के नीचे थोड़े थोड़े सब टॉपिक डाल दो। जैसे आपने बोला अटैक हो जाएगा टेररिज्म में, तो डाल दो कि आप मिड एयर में आप हवाई जहाज हाईजैक हो गया वो अटैक हो गया, रेलवे स्टेशन से इधर उधर जा रहे हो तो अटैक हो गया, हनीमून में कपल घूमने गया वहाँ अटैक हो गया, मतलब ऐसा जो भी आपके दिमाग में आए। Don't choose ambiguous language. Ambiguous language मतलब ये नहीं मुश्किल भरे वोकैबुलरी डाल रहे हो या फिर ऐसा कुछ डाला वो कह रहा है बोलना क्या चाह रहे हो, वो एम्बिगुअस लैंग्वेज है। आपको देखो मैंने साइबर क्राइम का ऐसे लिखा, आप लोगों ने देखा, ठीक है, वो ऐसे में कुछ मैंने वोकैबुलरी नहीं डाली, वो ऐसे मैंने कुछ नहीं डाला, वो ऐसे क्रिप्स एंड क्लियर था। वो ऐसे क्या था, बच्चों ने बोला सर बहुत बढ़िया, एकदम नॉर्मल अच्छे वर्डों में लिखा गया, मतलब पढ़ो क्या लिखा है, Don't choose ambiguous language, always choose lucid language. Lucid language मतलब मैं क्या कहना चाह रहा हूँ और आप क्या पढ़ना चाह रहे हो वो क्लियर होना चाहिए। ये नहीं कि मैं अपनी नॉलेज का प्रदर्शन करूँ और आप बोलो अरे सर तो वाह वाह और आपको समझ में ही ना आए, ऐसा नहीं। तो जब आप भी लिखो तो उसे क्लियर होना चाहिए, ठीक है। जैसे कहते हैं ना स्पोकन english है, वो नहीं कि क्या मुश्किल मुश्किल बोल रहा, नहीं। कोई आया उसने इतनी बड़ी बड़ी लैंग्वेज आपके आगे बोल दी, लाइनें बोल दी स्पोकन english, आपको समझ में नहीं आया तो फ़ायदा क्या हुआ। लोग कह रहे अरे वाह क्या बोला। एक बंदा आता है वो सिंपल बोलता है और लोगों को उसकी बातें सब सबको समझ में आ गई, तो वो ज़्यादा बढ़िया। लूसिड लैंग्वेज एकदम क्लियर होनी चाहिए, which with collection of comprehensible words, ठीक है। You can use phrases, आप कुछ फ्रेजेज यूज़ कर सकते हो, आप कुछ ईडियम्स यूज़ कर सकते हो, आप कुछ मैक्सिम यूज़ कर सकते हो। अगर किसी ने मेरी वीडियो देखी है तो मैं बीच बीच में कोई लाइनें डाल देता हूँ, ये इसने बोला, कुछ फ्रेज डाल देता हूँ, कुछ ईडियम्स डाल देता हूँ, ठीक है। Maxim x E T C to give an extra impression. ये क्या होता है, ये इंप्रेशन डालता है कि भाई लड़के को नॉलेज है, लड़का पढ़ा लिखा है। ये नहीं आपको खुद नहीं पता। अभी मैं एक बच्चे, दो चार बच्चों का ऐसे पढ़ रहा तो उन्होंने लिखा हुआ इन अ नटशेल। यार आप गूगल कर लो एक बार डालने से पहले, उसका यूज़ तो देख लो, वो फ्रेज कैसे यूज़ होगा। आपको सरकम लोकेशन वर्ड डालना, आप उसे गूगल करो पहले, आप ये देखो वो एडजेक्टिव है, नाउन है, क्या है, ठीक है। आप ये चीज़ें देखो और फिर आप करो। अब देखिए ये सारा चीज़ हो गया। अब don't use obsolete words which is not easy to digest to the reader. कोई ऑब्सोलीट वर्ड यूज़ मत करना, कोई पुराने वर्ड या फिर कोई ऐसे वर्ड जो समझ में ना आए। It also give a negative impression, ठीक है। अब आते हैं थर्ड पैराग्राफ में। पहला इंट्रोडक्शन हो गया, दूसरा क्या हो गया, मेन बॉडी पार्ट हो गया, तीसरा क्या हो गया, कंक्लूजन। कंक्लूजन में क्या है, finish your essay with a conclusion, ठीक है। आपको बताना है हमारी सरकार कैसे कर सकती है, हम सबको। जैसे आज मैं आपको एक चीज़ बता दूं, टेररिज्म की बात आए, साइबर क्राइम की बात आए, करप्शन की बात आए, चाइल्ड लेबर की बात आए, वुमेन एम्पावरमेंट की बात आए, तो आपको ये बोलना है ये लैंग्वेज डालो ऐसे। हम सबको, सरकार को तो करना ही चाहिए अपने लेवल पे, बट हमें इंडिविजुअल लेवल पे भी कुछ ना कुछ करना चाहिए। ऐसे पॉइंट सोच सोच के डालो, ठीक है। Finish your essay with a conclusion. While writing the conclusion we need not differ from the main idea और थीम। ये नहीं आप कंक्लूजन लिख रहे हो कि ते, तेरा भाई होता तो ये कर देता, या फिर हमें ये कर देना चाहिए, फलाना कि यूएस में ये हुआ, नहीं, जो टॉपिक है उससे रेलिवेंट होना चाहिए। आपने बताना है सेकंड पैराग्राफ में जब आपने पॉजिटिव नेगेटिव बताया, थर्ड में आप ये बताओ कि इतना सब हुआ बट अब हमें क्या करना चाहिए। ये चीज़ कैसे, अ, सॉल्व होगी जब हम सारे इकट्ठे आएंगे, ठीक है ना। कलेक्टिवली हम कुछ किसी काम पे ओपिनियन लेंगे, कंसेंसस दिखेगा, कंसेंसस दिखेगा, एग्रीमेंट दिखेगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। If possible underline the main points once again, अगर पॉसिबल हो तो मेन पॉइंट्स को अंडरलाइन कर लेना, कोई मार्क्स नहीं कटते। कई बच्चे मेरे ऐसे करके आते थे, कोई दिक्कत कभी किसी को नहीं आई, ठीक है। ये तब है जब आपकी शीट्स लिखनी नॉर्मल आए। अगर शीट्स डब्बे वाली आ रही है तो आप चीज़ों को अच्छे से लिखना, क्योंकि आपकी प्रॉपर चीज़ें पढ़ी जाएगी। अब कई बच्चे पूछ रहे थे सर कैसे होगा डिस्क्रिप्टिव का पेपर, तो देखो मेरे भाई, मेरे हिसाब से स्क्रीन पे ऑनलाइन बोला है ना, अब ऑनलाइन आप टाइप करने लगोगे तो फिर तो हो लिया, जो होते आया है। जैसे मैं आपको बताता हूँ, DSSSB का ट्रैफ, DSSSB का मैनेजर का पेपर था। अब ये मुझे थोड़ा सा याद नहीं है, ट्रैफिक मैनेजर था या मैनेजर था, मेरे एक है बंदे उन्होंने भी दिया था, तो उन्होंने मुझे बताया जब उनका मेंस कैसे आया तो कैसे आया था कि स्क्रीन पे आया ऐसे कि समझ लो write the essay on women empowerment, ठीक है, और हाथ में थी शीट और आपको स्क्रीन से देख के शीट पे लिखना है, तो कोई क्वेश्चन पेपर तो मिलेगा नहीं क्योंकि लास्ट में जाते हुए शीट सबमिट हो जाएगी। तो ऐसे होगा, स्क्रीन पे देखिएगा ऑनलाइन हो गया, लिखना आपने आपका ऑफलाइन हो गया। तो ये चीज़ें ध्यान रखना। मेन पॉइंट्स मैंने आपको सारे बता दिए हैं। एक वीडियो में ऐसी ही बना दूंगा कि आप कैसे DSSSB JJA और SPA को बीट कर सकते हैं 7 दिन के अंदर, ठीक है, क्योंकि 7 से 8 दिन ही रह गए। कैसे आपको क्लियर करना है, डिस्क्रिप्टिव का असली मतलब क्या है।